चक्रवाती तूफान दाना शुक्रवार सुबह बारह बजकर दस मिनट पर उड़ीसा के तट पर पहुंचा। भारतीय मौसम विभाग यानी I am D के अनुसार इस तूफान का असर अगले चौबीस घंटों तक जारी रहेगा, जिसमें हवा की गति सौ से एक सौ दस किलोमीटर प्रति घंटा रहने की संभावना है, जो कि एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटे तक भी बढ़ सकती है। I am D ने सोलह जिलों में अचानक बाढ़ आने की चेतावनी दी है, जिनमें अंगुल, बालासोर, भद्रक, कटक और पुरी शामिल है। इन जिलों में एक से दो मीटर की ऊंची लहरों की वजह से जल भराव का भी अनुमान जताया गया है। राज्य में cyclone के असर से भद्रक, केंद्रपाड़ा और बालासोर में तेज हवाओं के साथ भारी बारिश हुई है। उड़ीसा के अधिकारियों ने बताया कि चक्रवात के आने से पहले किसी बड़े नुकसान की खबर नहीं आई है। हालांकि भद्रक और केंद्रपाड़ा के तटीय क्षेत्रों में हवा की गति अचानक बढ़ गई और कुछ पेड़ उखड़ने की घटनाएं सामने आई। इस बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उड़ीसा के मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी से बात की, जिन्होंने राज्य की तैयारियां और राहत कार्यों की जानकारी दी। मुख्यमंत्री माझी ने कहा कि राज्य चक्रवात से निपटने के लिए पूरी तरह से तैयार है। N D R F, Odisha disaster rapid action force O D R A F और फायर ब्रिगेड को संवेदनशील जिलों में तैनात किया गया है। चक्रवात दाना के असर के चलते भद्रक के धामरा के तटीय गांवों की सड़कों को भी नुकसान पहुंचा। स्थानीय निवासियों को गिरे हुए पेड़ों को हटाते हुए देखा गया, लेकिन कुछ सड़कों और घरों को नुकसान भी हुआ। मौसम विभाग के निदेशक सुनील नारायण थुल ने बताया कि बिहार में भी इस तूफान का असर देखने को मिल रहा है, जहां हवाओं के साथ बारिश हो रही है। भारतीय मौसम विभाग ने पच्चीस अक्टूबर को पटना समेत बीस जिलों में येलो alert जारी किया है। जमुई के निवासियों को खास तौर पर सतर्क रहने की सलाह दी गई है। पच्चीस अक्टूबर को दाना का असर बिहार के पूर्वी भागों पर ज्यादा पड़ने की संभावना है। इस दिन सुपौल, अररिया, किशनगंज, सहरसा, मधेपुरा, पूर्णिया, कटिहार, भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर और खगड़िया के कुछ स्थानों पर, इसके साथ ही दक्षिण मध्य भाग जैसे पटना, गया, जहानाबाद, नालंदा, नवादा, शेखपुरा और लखीसराय के कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की उम्मीद है। अन्य क्षेत्रों में हल्की बारिश की संभावना है। चक्रवाती तूफान दाना के असर से बिहार में तापमान में गिरावट निश्चित है। तेज ठंडी हवाओं, आसमान में बादल और बारिश की वजह से तापमान में दो से तीन डिग्री की कमी आ सकती है।
मौसम विभाग ने चौबीस घंटों के भीतर उत्तर प्रदेश के दक्षिण पूर्वी जिलों में हल्की बारिश की आशंका जताई है। I am D के अनुसार पच्चीस अक्टूबर को यूपी के दक्षिण पूर्वी हिस्से के जिलों में बारिश की बूंदें गिरने की संभावना है। मौसम विभाग के लखनऊ केंद्र ने कुछ जिलों में हल्की बारिश के आसार जताए हैं। ये जिले हैं कुशीनगर, गोरखपुर, देवरिया, मऊ, बलिया, आजमगढ़, गाजीपुर, वाराणसी, जौनपुर, चंदौली, सोनभद्र, मिर्जापुर, भदोही और प्रयागराज। यानी कि ये कहना गलत नहीं होगा कि चक्रवाती तूफान दाना ने उड़ीसा और उसके आसपास के क्षेत्रों में भारी बारिश और तेज हवाओं का सामना कराया है। राहत और बचाव कार्य जारी है और राज्य सरकार ने भी जरूरी तैयारियां कर रखी हैं। आगे की स्थिति पर नजर रखते हुए स्थानीय लोगों को सतर्क रहने की सलाह दी गई है। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहें local eighteen.